हलो फ्रेंड्स गुड मॉर्णिंग ओभरिवन रेलवे गुरूप डी एकजाम 2022 तेश अगस्त 2022 फर्स्ट सिफ्ट का मैथ अनलाइसिस करने जा रहे हैं देखिए किवसंस नंबर पहला यहां पर आपको दिख रहा होगा एक धन रासी चक्रविर्धी ब्याद यानि कि स्री प्रस में दूगनी हो जाती है। दूगनी को हम लिख सकते हैं दो का घाट एक इसक्रा से तो देखिए प्रस में बोला है प्लिए कि consulting कि और यह आपको परस में लिखा है तोじゃあ two наст में लिख सकते हैं दो चार यह जो आपका घाट रहता है यह इस देद केदा करने का मतलब यह आपका 10 है तो 10 गुना कितना हो जाएगा 4 तो हम बोल सकते हैं कि 40 बर्स यानि कि 40 बर्स आपका correct answer होगा यानि 10 बर्स में CIE की दर्स से डुगनी होती है तो 40 बर्स में CIE की दर्स से 16 गुनी हो जाएगी अब देखते है नेक्स्ट क्यूपसंस क्यूपसंस नमर देखिए दूसरा एक संबहुभूज के परते कामता कोन 120 दिगरी है तो इसके भूजाओं की संख्या बताईए किसी भी रेगुलर पोलेगन में यानि किसी भी संबहुभूज में आंत्रिक कोन और बाह कोन का युगफल 180 दिगरी होता है यह सबी लोग जानते होंगे यह हम यहाँ पर लिख देते हैं कि इंटर्नल एंगल पलस एक्स्टर्नल एंगल का युगफल कितना होता है 180 दिगरी हिंदी में भी लिख देते हैं आंत्रिक और बाह कोनों का युगफल कितना होता है तो यह 180 दिगरी के बराबर होता है तो आपके प्रेस्ट में अन्ता को की है kटन और कितना निकाल सकते हैं कितना होगा कितना हो जाएगा एकसो बूह सांख्या किसप्रकार से निकालते हैं किसी भी समबहोगुज के भुजाओं की संख्या निकालने का क्या formula होता है तो यहां पर हम लिख रहा है 360 degree में आपको परतेक बाह कुन से यहां पर भाग देना होता है परतेक वह कौन परतेक वाह कुण से क्या करते हैं भाग मेथे हैं तो देखिए 307 डिग्री बटे पर देख गई कित्ना हो घ्orsun क्या गटे यह 60 तो यह कुण से 6 बार में कैंशल हो जाएगा 307 डिग्री य्नि कि 6 भोजाओं ने दॉस सक्ते हैं सम सट भूज है यानि कि यह आपका छे इस प्रसंद का एंसर हो जाएगा इसके बाद देखिए रेक्ष्ट क्यूप्शन्स तीसरा क्यूप्शन्स नमबर देखिए तीसरा यह त्रिगुलमेट्री का क्यूप्शन्स है तो वन पलस कॉस से बटे साइने पलस साइने बटा वन पलस कॉस से का मान क्या होगा तो यहां पर इसे सुल्ब कर देते हैं एलस्यम क्या हो जाएगा आपका साइने इंटू वन पलस कॉस ए यह आपका एलस्यम हो जाएगा अब देखिए क्रॉस मल्टिप्लिकेशन कीजिए तिर्शे तिर्शे गुना कीजिए तो वन पलस कॉस से यहाँ पर हम लिख देते हैं यह आपका क्या है तो sin A into 1 plus cos A और यह देखिए 1 plus cos A का whole square कीजिए यानि कि A plus B का whole square में break कीजिए तो A square यानि कि A का square A plus B square यानि कि cos A का square तो cos a square A उसके बाद plus 2 A B मतलब 2 गुना 1 गुना cos A तो हम लिख सकते हैं 2 cos A उसके बाद plus और यह sin A का square यानि कि हम इसे बोल सकते हैं sin square A अब next step देखिए यहाँ पर यह तो आपका 1 है फिर plus यह cos square A plus sin square A तो यहाँ पर देखिए यह दोनों का योगफल कितना हो जाएगा बच्पल में आप पढ़े होंगे 10th class में sin square theta plus cos square theta का मान एक होता है या cos square theta plus sin square theta का मान एक होता है तो cos square A plus sin square A इसका भेलों एक हो गया पलस यह आपका कितना है 2 cos A इसके बाद next step देखिए यह आपका कितना है sin A into 1 plus cos A अब next step देखिए LCM पहले ऐसे ही रहेगा sin A into 1 plus cos A और उपर में आप देख सकते हैं 1 plus 1 यह आपका कितना है 2 यानि कि 2 plus 2 cos A तो 2 हम common ले लेते हैं तो 1 plus cos A हो दाएगा और 1 plus cos A सो 1 plus cos A cancel हो दाएगा 2 बटा sin A को हम लिख सकते हैं 2 गुना 1 बटा sin A और 1 बटा sin A को क्या बोलते हैं cos A यानि कि 2 cos A तो 2 cos A इस प्रसंद का correct answer है इसके बाद देखें next क्यूपसंस 4 क्यूपसंस नमबर देखें 4 यह आपका मेंसुडेशन का easy क्यूपसंस है क्या लिखा है एक समचत्र भुच के दोनों बिकरनों की लंबाईया करमेसा 15 मीटर और 18 मीटर है और दूसरा भुचरन 18 मीटर का है तो यह 2 नमा थारा 15 नमा 35 से यानि कि 135 बरग मीटर इस प्रसंद का correct answer हो जाएगा अगर जो यहाँ पर 18 मीटर के जगा पर अगर जो किसी दूसरे क्यूपस में है 18 मीटर के जगा पर कितना कभी-कभी लिखा गया है 18 मीटर यानि कि बहुत सारे जो अश्ट्रेंट्स होते है एक ही वेराटिक के क्यूपस डाटा अलग अलग हो सकता है तो 18 मीटर के जगा पर अगर जो 12 मीटर है तो क्या हो जाएगा यहाँ पर एक बटा 2 गुना 15 गुना 12 तो यह हो जाएगा 2 छके 12 तो 15 छके 90 भर्रमेटर हो जागा तो आप खुद से उतना कर सकते हैं इसके बाद देखिए क्यूपस डनबर 5 क्यूपस डनबर देखिए 5 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्यूपस डनबर है इसलिए हमने इसे अश्टार किया है तो देखिए एक अग्ली 50 km परती घंटा की चाल से चलता है तो वह अपने गंतब अस्थान पर 10 मिनट देर से पहुंचता है और 7 km परती घंटा की चाल से चलता है तो 5 मिनट देर से पहुंचता है तो उसका बास्तविक समय बताएं तो सबसे पहले दूरी निकार लिजिए कि उसे कितना दूरी तै करना है तो दूरी बरबर के हाँ पर यूज करना है चालो का गुनंफल बटे चालो का अंतर गुना समय का अंतराल चालो का गुनंफल यानि कि 50 गुना 7 बटे चालो का अंतर तो 50 और 7 का अंतर 10 है गुने समय का लेकिन पुछाय प्रस्ट में बास्तिविक समय बताइए तो यहां पर हम लिख रहे हैं बास्तिविक समय तो आप जाते हैं समय बरबर क्या होता है दूरी बते चाल तो पचीस किलोमेटर की दूरी तय किया जा रहा है तो यहां पर दो चाल दिया है कोई भी एक चाल ले लिजिए माल लिजिए कि हम ले रहे हैं यह वाला पहला वाला चाल कितना ही आपका 50 किलोमेट से चलता है तो दस मिनाट देर से पहुंचता है तो बास्तिक समय निकालना है तो दस मिनट हमें घटाना होगा यानिकि 10 बते 60 घंटा घटाना होगा तो इसको स्वरूब कर लिजिए तो यहां पर 25 दुनी 50 यह 1 वटा 2 2 घंटा और यह देखी कितना हो जाएगा तो दस से कम दस दस था के साथ यानिकि एक वटा 2 घंटा काने का मतलब कितना हो गया तो हम इसे बोल सकते हैं 30 मिनट यह आपका है और एक वटा 6 घंटा काने का मतलब 6-60, यानि कि 10 मिनट आपका ये है, तो 30 मिनट में से 10 मिनट घटाएगा, तो 20 मिनट होगा, that means कहने का मतलब 20 मिनट आपका character answer है, या आप दूसरे तरह से निकाल सकते हैं, बास्तिविक समय निकालना है, तो इस तरह से भी कर सकते हैं, सबसे पहले समय बरबर दुरी बटा चाल, तो पचीस किलोमेटर आपका दुरी है, और अब की बार हम दूसरा चाली उज़ करते हैं, माली जे कि ये वला ले रहे हैं, साथ किलोमेटर परती घंटा, यानि कि पची 10 बटे 7 घंटा, यानि कि 1 बटा 3 घंटा, 60 सब गुना कर देंगे, एक बटा 3-7 करेंगे, तो कितना हो जाएगा, या आपका मिनट में हो जाएगा, तो हम बोल सकते हैं, या आपका कितना हो गया, 20 थी बhãत बहुत ही जी है, तो दूनों चाल में से किसी का भ्यूज कर सकते ह पहले हमने आपको बताया कि 50 km पर ती घंटा की चाल का यूज़ करके इस तरह से 20 मिरत आपका इसर हो गया या आप दूसरा चाल जो है 70 km पर ती घंटा इसका व्यूज़ करके बना सकते हैं इसके बनाने के एक और अप्रोच है रेशियो मेठर उससे भी आप बना सकते हैं तो देखते हैं next questions, questions number 6 questions number 6, ये बहुत ही easy questions है, simplifications का questions है तो सुर्ण करते हैं, ये 3 पर power 0 है कोई भी चीज़ पर power 0 हो मतलब x पर power 0 या by पर power 0 या किसी भी digit पर power 0 हो तो उसका मतलब 1 होता ही, आपको ध्यान रखना है यहां हम लिख देते हैं, x पर power 0 इसका मतलब कितना होता है, एक तो यहां देखें, 3 पर power 0 तो इसका मान एक हो गया पलस अब यह देखें, 3 पर power minus 2 है, आपको concept मालुम होना चाहिए एक पर power minus M है, इसे लिख सकते हैं, एक बटा एक पर power M तो इहां देखें, 3 पर power minus 2 है, इसे लिख सकते हैं, एक बटा 3 पर 2 और पलस, 3 पर power minus 1 है, यादि एक बटा 3 पर 1 और इतना गुना कितना है, 27, नेक्ट चप देखें, एक को एक बटा एक लिख सकते हैं फिर 20 ये कितना है एक बटा तीन का स्क्वार यह निकि 9 पलस यह देखे एक बटा यह आपका 3 है और इतना गुना 27 तो यहां पर एक 9 और 3 का येल से लेज़ेगा तो 9 होगा यहनि कि सभी को हर को हम 9 बना देते हैं यहनि कि एक में 9 से गुना यहां तो है ही 9, यहां 9 बनाने के लिए 3 से गुना करना होगा, तो यहां भी, यह कितना हो गया, 9 बटा 9, यह 1 बटा 9, यह 3 बटा 9, यह 9, 10, 3, 13 बटा 9 हो गया, तो 13 बटा 9 गुना, यह आपका 27, इसके बाद देखिए, नेक्स्ट क्यूशन्स सेवन नंबर, क्यूशन्स नंबर देखिए 7, यह भी मेंसल रेशन का क्यूशन्स है, एक गोला का ब्यास 12 सेंटीमेटर है, तो इसका आयतन बताइए, आप जानते हैं, ब्यास बरबर आपके प्रेस में कितना दिया गया है, 12 सें इसके ब्यास का आधा, तो इसके तरीजय कितना हो गया है, 6 सेंटीमेटर, और आयतन का मतलब भीप और वोलूम यह आप जाते होंगे, यह आप से पूछ रहा है, तो गोला का आयतन क्या होता है, 4 बटा 3, पाई, आर्क्यू, तो यहाँ पर देखिए, 4 बटा 3, पाई, आर् सकते हैं, तो 72, 3, 262, 242, 288, यानि कि 288, पाई, सेंटीमेटर, स्क्वाइर, इस प्रसंद का एंसर होगा, इसके बाद देखिए, किपसंस नमबर 8, किपसंस नमबर देखिए, यह भी प्रोब्लम्स बेस्ट और एज का बहुत ही अच्छी किपसंस है, इसलिए इसे हम अश् पुत्र की आयू, दस बर्स पहले, एक यूनिट था, तो उसकी माता की आयू, इसका तीन गुना, यानि कि 3 यूनिट था, इसमें कोई भी डोट नहीं होना चाहिए, बहुत ही इजिवे में हमने इस तरह से संकेत के रूप में लिखा है, दस बर्स पहले, पुत्र की आयू, एक बर्स, तो माता की आयू, तीन बर्स इस तरह से, अब देखे क्या लिखा है, और 5 बर्स पहले माता की आयू, पुत्र की आयू का अड़हाय गुना था, अड़हाय गुना कहने का मतलब 2.5 गुना या 5 बटे 2 गुना, तो देखे, यहां पर लिखा है 5 बर्स पहले, तो स जब ही आपके प्रस्ण में अलग-अलग समय का अनुपात दिया हुआ होता है, तो अंतर को समान करते हैं, तो यहां पर देखिए, तीन और एक का अंतर कितना है, तो दो का अंतर है, उसी प्रकार से पाच और दो का अंतर कितना है, तीन का अंतर है, तो दो और तीन को हम समान क करेंगे तो दो और तीन का सिम कितना होता है छे यहीं दो को छे बनाने के लिए तीन से गुना करना होगा तो एक में भी आपको तीन से गुना करना होगा और तीन में भी तीन से गुना करना होगा तो यह तीन को छे बनाना है तो तीन में हमें दो से गुना करना होगा तो दो म निकालेए तो कितना होगा 9-5 यनि कि 45 बर्स तो यह 45 बर्स है जो 10 बर्स पहले माता की आई है तो बरतमान समय में माता की आई कितना हो जाएगी बरतमान समय में माता की आई निकालना है तो 45 में हमें 10 जोड़ना होगा क्यों क्यों कि देखिए 10 बर्स पहले माता की आई तो बहत्मान समय में जाने के लिए 10 समय जोड़ना होगा तो 45 पलस 10 यनि कि 55 बर्स यह आपका करेंट लिख देते हैं कि अगर जो आपसे प्रस्ट में पुछे कि पुत्र की बरतमान आयू क्या होगा तो सबसे पहले तो एक इनूट का भलू पाँच बर्स है तो तीन इनूट का भलू निकालना होगा यदि कि तीन कोना पांच यह पंदरा बस हो गया तो पंदरा बस है जो दस ब किपसंस नमबर देखें नाइफ यह भी बहुत ही इंपोर्टेंट किपसंस है किसी बस तूपर लागत मुल से कितना पर 30 मुल बढ़ा कर अंकित किया जाए कि 30% छूट देने पर भी 10% का लाब हो तो सबसे पहले अंकित मुल हम माल लेते हैं कि 100 रुपया है अंकित मुल 100 रु का लाब का हो गया 70 रुपया अब लिखा है कि 10% का लाब हो तो यहाँ पर कोश्ट प्रेश निकाल देते हैं 10% का लाब हो तो कोश्ट कितना होगा यहनी 70 गुना 100 बटे 110 अब इस कि पुच्छा है लागत मुल से कितना पर संट मुल बढ़ा कर अंकित किया जाना चाहिए देखमिस अंकीत मूल आपका है 100 और लागत मूल कितना है लागत मूल है 70,1,0 नटल तो यहां पर यह कल्कुलेट करते हैं यह 1-0 1-0 cancel हो जागा और यहां पर یہ 2-0 से 2-0 भी cancel हो जागा रेसियो में बशर कर देते हैं तो यहां पर इगारा गुना एक यानिकी इगारा अनुपात साथ गुना एक यानिकी साथ तो यहां पर हम फानली लिख रहे हैं यह आपका अंकित मुल और क्रेमुल का रिस्यू कितना हो गया इगारा अनुपात साथ तो यहां देखें अंकित मुल इगारा है क्रेमुल साथ ह यनि कि अंकित मूल आपका 4 ज़्यादा है, कितना पर तो 7 पर यनि कि 4 बटे 6 यह क्या निकल रहा है percentage अधिक हम निकाल रहे हैं तो percentage निकाल नहाँ है तो आपको 100 से बुना करना होगा यनि कि 400 बटे 7 उतना परसेंट अधिक या चैनि 7 Dil में यहां पर तीन लगतार संख्या है तो बड़ी संख्या बताइए आपको मालूम होगा कि आउसत बरबर क्या होता है योगफल बटे संख्या तो आउसत से description को तुरंट बना सकते हैं यहां पर तीन लगतार संख्या है पाईजी संख्या दूसरी संख्या और यह तीसरी संख्या दिया है कि तीन लगतार संख्याओं का य haft 257 और आउसत कितना होगा और वह संख्या यूद्ध कितना डिया है 274 तो 274 बटे तीन संख्या है तो बटा तीन कैसल की जिए तो तीनमस 27 और ये आठाइट कि चववन यानि कि यहां पर कितना हो गया तो नौशब और ये संख्या आपका है बीच बाला संख्या जो अवसत हुआ 918 कि उसस में बोला है 3 लगतार संख्या है तो अगला संख्या जो भी होगा वो इससे 9 जादा होगा क्योंकि बोला है 9 से भी भाज 3 लगतार संख्या तो बीच बाला संख्या 918 है तो इसके अगला संख्या जो 9 से भी भाज है कितना होगा 918 पलस 9 यानिकि 927 और इसके पहले वाला संख्या क्या होगा इससे 9 कम होगा तो आपसे पुछा कुछा किवसंस में बड़ी संख्या बताईए तो 927 आपका एंसर हो जाएगा अगर जो पुछता कि छोटी संख्या बताईए तो 999 इसर हो जाता अब नेक्स किवसंस देखते हैं 11 किवसंस नमबर देखिए 11 ये भी आपका आयू से संबधनिक प्रस्न है problems based on age तो क्या लिखा किवसंस मोनू की आयू सोनू की आयू का तिवना है यहाँ पर हम लिख देते हैं मोनू की आयू है जो सोनू की आयू का तिवना है तो है कार्थ क्या होता है पर जिन बैकमिस कहने का मतलब बरतमान समय को ये दर्सा रहा है यानि कि बरतमान समय में यहाँ पर हम लिखते हैं कि बरतमान समय में मोनु की आयू सोनु की आयू का तिगना है यानि सोनु की आयू एक बरस है तो मोनु की आयू तीन बरस हो जाएगा या कितना ही बर्स पहले दो ब्यक्ति की आयू का अंतर हमेशा समान होता है that means कहने का मतलब या तो बरतमान समय या भूद समय या भविश समय किसी भी काल में जाइए आप पायेंगे की दो ब्यक्ति का आयू का अंतर हमेशा constant रहता है तो यह आपको ध्यान रखना है तो यहां पर 10 बर्स बात दिया है दोनों को यायू का अंतर 24 बर्स हो जाएगा तो बर्तमान समय में भी दोनों को यायू का अंतर कितना है 24 बर्स का है तो यहां पर अंतर कितना का है 3 और 1 का अंतर यहां पर हम लिक देते हैं अंतर कितना का है यहाँ पर ratio में 2 का और press में दिया है कितना 10 वर्स बात दिया है अंतर 24 वर्स का तो by concept बर्तमान समय में भी 24 वर्स का अंतर रहेगा तो यहाँ पर अंतर 2 है यानि 2 ratio का भलू कितना दिया है 24 वर्स तो एक ratio का कितना हो जाएगा 24 वर्स यानि कि 12 दो में 12 से पुछा है तो मोनू की बतमानायू यहां पर तीन है तो तीन में आपको 12 से गुना करना है यह आपका कितना हो जाएगा 36 बस तो मोनू की बतमानायू 36 वर्स आपका answer हो जागा अगर जो पुछें कि सोनों की बर्तमानायू कितना होगा तो एक में आपको 12 से गुना करना है डेट मिस कहने का मतलब 12 बर्स सोनों की आयू हो जाएगी बर्तमानायू इसके बाद next क्युपसंस देखें क्युपसंस नमबर 12 क्युपसंस नमबर देखें 12 यह भी सिंप्लिफिकेशन का क्युपसंस है तो सुर्व करते हैं 144 का स्कॉर रूप कितना होगा 12 होगा माइनस डेसिमल हटा रैंगी तो 170 बटा 10,000 होगा इसका बर्गूल कितना होगा 30 का 13 होता है बर्गूल और 10,000 का 100 हो तो यहां पर हमने लिखा 0.13 पलस यह डेसिमल हटाएगा तो 441 बटा 100 होगा 444 का बर्गूल ब'tीस और 100 का दस यानिकी 21 बटा 10 तो 2.1 हम लिख सकते हैं इसके बाद देखिए यहां पर यह आपका पलस में 12 है और यह पलस में 2.1 है यानि कि पलस में 14.1 और – 0.13 तो आप घटा सकते हैं इस तरह से 14.1 जिरो अपने मन से लिख सकते हैं और यह कितना घटाना है? 0.13 तो घटा देते हैं यहां पर यह 7 हो जाएगा यहां पर 9 हो जाए सबसे चोटी संख्या का दुगना और बड़ी संख्या का योग क्या होगा तो अवसत का मतलब क्या होता है बीच वाला यानिकी मिडिल पॉइंट तो देखिए यहां पर हम इस तरह से बना देते हैं अब देखिए यहां पर बीच में कौन पड़ेगा तो यह बाला हिसा आपका बीच वाला पड़ेगा तो यहां पर आउसत कितना दिया है 36 यानि कि यह आपका कितना है 36 और इसके पहले देखे एक दौग 345 यान कि यह आपका क्या हो गया यह अबला हो गया आउसब घैक्ट में भोज सकते हैं कि 13 लगातार संख्यावों का आउसब 36 है इस तरह से आरेक में हम दिखा सकते हैं अब देखे लगातार संख्या है तो 36 पंधे इस सह 53 चर्थ चर्थिन चर्थ होगा और इसके पहले श्राइज के पहले 35 35 पहले 34 और करो श्री 65 के पहले 32 32 के पहले 31 पहले तो सबसे चो चठी आड़िस आपका , और सबसे बड़ी संख्या कितना हो गया , 42 हो गया क्या बोला है सबसे छोटी संख्या का दूगना यानि तीस का दूगना और बड़ी संख्या का योग बड़ी संख्या आपका 42 है यानि कि यहां पर हम बोल सकते हैं 60 यानि कि 102 इस प्रसंद का करेक्टेंसर होगा अब देखिए नेक्स्ट क्यूपसंस 14 क्यूपसंस नंबर देखिए चवदह 28, 27 और 170 का आपको मुष्ण पुछा है तो यहां पर देखिए चवद्टर को लिख सकते हैं 26 त्यांटर 26 गूना 3 और 27 को लिख सकते हैं 9 गूना 3 और 17 को 13 गूना 9 लिख सकते हैं 29 गूना 3 भी लिख सकते हैं that means कहने का मतलब highest common factor कितना है तो 3 इसका HCF कितना हो जाएगा 3 अब देखिए क्यूशंस नंबर 15 या 16 जो भी आगे क्यूशंस से एक दो क्यूशंस आपका था CI और SI का difference पर तो यहाँ पर हम 2 बरसों के लिख देते हैं 2 बरस के लिख देते हैं 2 बरस के लिख देते हैं 3 बरस के लिए क्या होता है तो CI माइनस SI बरबर होता है मुलधन का पहले इतना तो लिखेंगे आर बटा सौ का whole square और गुना 300 पलस आर परसेंट या इतना बटा सौ भी लिख सकते हैं यह आपको ध्यान रखना है 3 बरस के लिए फर्मूला और 2 बरस के लिए डारेक्ट आप फर्मूला का यूज़ करके बना सकते हैं तो नेक्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल निट्रोपिकेसन को all में जरूर सेलेट कर लिए नेक्ट वीडियो आपका रेल गाड़ी से समन्दित प्रस्ण कराने जा रहे हैं यूथ कमपटिशन आररवी 2022 ते इस गनित का